हेलो दोस्तों, मैं मनोज सिंह और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ फ्यूज से रिलेटेड कॉन्सेप्ट। फ्यूज से जो भी क्वेश्चन आते हैं UPPCL, SSC-JE या अदर स्टेट के जेई एग्जामों में, तो आइए देखते हैं फ्यूज से क्या-क्या इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हैं और उससे कैसे क्वेश्चन बनते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिए फ्यूज। तो फ्यूज आपको पता है किस लिए लगाया जाता है, किसी भी सर्किट को या किसी भी अप्लायंस के डिवाइस को बचाने के लिए फ्यूज को लगाया जाता है, ताकि एक्स्ट्रा करंट अगर आए तो फ्यूज पिघल के टूट जाए और अंदर के जो डिवाइस आपने लगा रखे हैं वो बच जाए। तो सबसे पहला पॉइंट है the fuse current depends on. जो फ्यूज की करंट है वो किस किस पे डिपेंड करती है। सो सबसे पहला point diameter of the fuse. Fuse का डायमीटर यानी वो कितना मोटा या कितना पतला है। नंबर ऑफ वायर, कितने नंबर ऑफ वायर उसमें आपने लगा रखे हैं। Length of the fuse wire, fuse wire की लेंथ। ओके, दूसरा पॉइंट है the current carrying capacity of the fuse depend. जो फ्यूज की करंट कैपेसिटी है वो किस पे डिपेंड करती है? Number one size of the fuse. Fuse का साइज क्या है? फ्यूज मटेरियल, यानी फ्यूज किस मटेरियल से बना है। आपको भी पता है स्टैंडर्ड फ्यूज जो होता है वो लेड और टिन का मिक्सचर होता है, यानी इसमें ये दो मटेरियल ज़्यादा इंपॉर्टेंट या ज़्यादा रेशो में होते हैं। Fuse material surrounding of the fuse, fuse का जो सराउंडिंग है यानी उसके चारों तरफ जो मीडियम है ये उस पर भी डिपेंड करता है। Okay, the maximum current at which the fuse element will melt called fusing current, यानी वो मैक्सिमम करंट जिस पे फ्यूज पिघल जाए उसको हम क्या कहते हैं? फ्यूजिंग करंट। ये तीसरा पॉइंट आपका है। चौथा पॉइंट है रेटिंग ऑफ फ्यूज। फ्यूज की जो रेटिंग है वो हमेशा एम्पियर में दी जाती है। पांचवा point to prevent electrical equipment from getting damage, यानी इसको डैमेज होने से बचाने के लिए इक्विपमेंट, यानी इक्विपमेंट को डैमेज होने से बचाने के लिए सर्किट में जोड़ा जाता है। Six point always connected in series with the load, यानी ये लोड के सीरीज में जोड़ा जाता है हमेशा। ओके, आठवां पॉइंट है इंसर्टेड इन फेज, फेज में इंसर्ट किया जाता है। ओके, सातवां पॉइंट यहाँ पे है फंक्शन क्या क्या है इसके, यानी इसके जो फंक्शन है वो क्या क्या है। Prevent excessive current, excessive current से बचाना। To break the circuit when current exceed the limiting current, यानी जब करंट एक लिमिट से ज़्यादा बढ़ जाए तो सर्किट को क्या कर देता है, ब्रेक कर देता है। Okay, third to prevent over voltage, टू प्रोटेक्ट ओवर वोल्टेज, यानी ओवर वोल्टेज से ओवर हीटिंग होगी तो क्या हो जाएगा, एक्स्ट्रा करंट फ्लो होगी, इसलिए ये ओवर वोल्टेज से भी आपको बचा लेता है, यानी ओवर वोल्टेज से आपके डिवाइस को बचा लेता है। ओके, नाइन्थ पॉइंट है the current carrying capacity varies. जो करंट की कैपेसिटी है वो वेरीज करती है डायमीटर के 3 पॉइंट, यानी करंट प्रोपोर्शनल टू डायमीटर की पावर थ्री बाई टू या 1.5, यानी जो करंट कैपेसिटी होती है वो डायमीटर के थ्री बाई टू के प्रोपोर्शनल होती है, या 1.5 भी कह सकते हैं हम। Tenth point, never inserted in neutral wire, कभी भी ये न्यूट्रल वायर में के साथ नहीं होता है। ओके, इलेवन पॉइंट है फ्यूजिंग फैक्टर। फ्यूजिंग फैक्टर क्या होता है? Maximum fusing current upon rated current, यानी कितनी मैक्सिमम फ्यूजिंग करंट है और रेटेड करंट उसमें कितनी फ्लो हो रही है, उन दोनों के रेशियो को आप बोलते हैं fusing factor. Okay, characteristic of the fuse, twelfth point है कि फ्यूज के कैरेक्टरिस्टिक क्या-क्या होने चाहिए। सबसे पहले उसका लो रेजिस्टेंस होना चाहिए या लो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस भी बोल सकते हैं, low resistivity. Low melting point उसका होना चाहिए, उसका मेल्टिंग पॉइंट लो होना चाहिए। अगर उसका मेल्टिंग पॉइंट हाई हुआ तो जो करंट उसमें आएगी फिर वो तो पास कर जाएगी, पिघलेगा ही नहीं वो, क्योंकि उसका तो मेल्टिंग पॉइंट आपने हाई कर दिया। इसलिए लो होना जरूरी है ताकि उसमें एक्स्ट्रा करंट आई तो वो पिघल के टूट जाए। हाई कंडक्टिविटी, उसकी कंडक्टिविटी हाई होनी चाहिए। Okay, next point, a fuse provide, एक फ्यूज प्रोवाइड करता है safeguard the circuit against heavy current, यानी हैवी करंट के अगेंस्ट ये अपने अप्लायंस को बचा देता है, यानी उनके डिवाइस को बचा देता है। Next point, H R C fuse एक फ्यूज का टाइप होता है जो सबसे बेटर होता है। ओके, अब यहाँ पे हमने कुछ डिवाइस है और उनकी रेटिंग को हमने लिखा है। तो सबसे पहले ट्रांसफार्मर की जो रेटिंग है वो के बी ए में दी जाती है, क्योंकि कई बार रेटिंग से भी बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं। अगर ये याद रहे तो कोई बुराई नहीं। एसी जनरेटर की केवीए में, यानी kilo volt ampere, DC generator की किलो वाट में, मोटर की एचपी में यानी हॉर्स पावर, एनर्जी मीटर की kilo watt hour, bus bar current voltage और फ्रीक्वेंसी में इसकी रेटिंग दी जाती है। सर्किट ब्रेकर, सर्किट ब्रेकर की एमवीए यानी मेगा वोल्ट एम्पियर और फ्यूज की एम्पियर जो हमने बता रखा है। ओके, तो आप इसको करिए और ये वीडियो कैसी आपको लग रही है तो इसको सब्सक्राइब, शेयर और लाइक जरूर करें। सब्सक्राइब करने से होगा ये कि इस तरह की वीडियो मैं जब भी बनाऊंगा तो ये आपकी लोकेशन पे सबसे पहले पहुंचेगा। Okay, thank you very much.